Hello friends, my name is Umesh Paliwal. I am the co-founder of Unlistedzone. Friends, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, Capital Small Finance Bank, ये एक Small Finance Bank है। इसके FY22 के रिजल्ट्स आए हैं। तो आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि इसके रिजल्ट कैसे रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हम सबसे पहले खोल लेते हैं statement of asset and liabilities as on March thirty first twenty twenty two. तो इसके अंदर आप देख रहे हो ये इसके एसेट्स हैं, ये इसकी कैपिटल एंड लाइबिलिटीज़ हैं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो है एसेट्स की बात करें तो Advances. Advances का मीनिंग ये है कि जब भी हम किसी बैंक को स्टडी करते हैं, किसी Small Finance Bank, किसी एनबीएफसी को स्टडी करते हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट उसके अंदर फैक्टर होता है, इसको हम कहते हैं Advances. Advances का मतलब ये है कि इन्होंने कितना लोन मार्केट के अंदर दिया है। एज ए बैंक जितना लोन ग्रोथ होगी, जितनी Advances की ग्रोथ होगी, उतना ही वो रेवेन्यू जनरेट करेगा, उतनी ही वो प्रॉफिटेबिलिटी जनरेट करेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हो last year three seven two six, these figures are in lakhs, so thirty seven hundred crore was the total loans that has that has been disbursed by Capital Small Finance Bank. अगर मैं इस साल की बात करूँ, if I talk about thirty first March two zero two two, तो ये फोर सिक्स थ्री फोर यानी लगभग फोर्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ की Advances इन्होंने दिए। इसका मतलब यह है कि पिछले एक साल के अंदर लगभग वन थाउजेंड करोड़ के वन थाउजेंड करोड़ का Advances का तो इंक्रीज है, which is very good, right. अगर मैं डिपॉजिट की बात करूं तो इनके पास डिपॉजिट आ रहा है, क्योंकि ये आपसे डिपॉजिट भी लेते हैं। अगर कोई डिपॉजिट करना चाहता है पैसा, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, तो वो फैसिलिटी भी देते हैं, तो उसके थ्रू इनको डिपॉजिट आता है। तो डिपॉजिट लास्ट ईयर फाइव टू टू one crore का था, इस बार लगभग छः हज़ार करोड़ का है। और डिपॉजिट की जो ग्रोथ होती है वो एक बैंक के लिए बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, क्योंकि वहाँ पर हमें जो कॉस्ट लगती है, because जो डिपॉजिट आ रहा है that is liability, तो लाइबिलिटी की साइड पे है ये। तो लाइबिलिटी साइड का मतलब ये है कि हमें कुछ ना कुछ जिससे हमने पैसा लिया उनको पे करना पड़ेगा। तो ये जो कॉस्ट होती है डिपॉजिट की, ये जनरली कम होती है, ठीक है, एज कंपेयर टू बोरोइंग। देखो बोरोइंग कितनी है, छह सौ सोलह करोड़ की थी, जो घट के फोर नाइन्टी एट करोड़ की हो गई। तो बोरोइंग इसने कम कर दी है, यानी मार्केट से डायरेक्ट जो बोरोइंग आती है, ठीक है। अगर मैं बैंक का बिजनेस समझाऊं तो बैंक, बैंक क्या करता है, कहीं से बोरो करता है और किसी को लेंड करता है, और उसके बीच का जो डिफरेंस होता है इसको नेट इंटरेस्ट मार्जिन कहते हैं, वो उसकी इनकम होती है। अब ये जो बोरोइंग का सोर्स है, अगर ये हमें जो सोर्स है, अगर ये इनकी कॉस्ट कम होगी तो हमारे एनआईएम्स बढ़ जाएंगे। तो आप देख रहे हो कि इसके अब डिपॉजिट इसने कम कर दिया है। जनरली जो बोरोइंग्स होती हैं इन पे रेट जो होता है ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू डिपॉजिट्स पे, ठीक है, तो which is a good sign.
अगर मैं रिजर्व सरप्लस की बात करूं तो लास्ट ईयर फोर वन सिक्स करोड़ के थे, इस बार फोर एटी वन करोड़ के हैं और लगभग three point four crore total share outstanding है। तो अगर आप यहां से बुक वैल्यू निकालोगे, मतलब नेटवर्थ को डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग से, तो इसकी लगभग वैल्यू आएगी डेढ़ सौ रुपये की। और इसका अनलिस्टेड के अंदर जो प्राइस चल रहा है वो लगभग थ्री फिफ्टी के आसपास चल रहा है। तो two point two, two point three के आसपास प्राइस टू बुक पे आज की रेट में ये ट्रेड कर रहा है। तो Balance Sheet जो हमने देखी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग Balance Sheet नजर आ रही है। अब हम कुछ फैक्टर्स देखेंगे, इसकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखेंगे, और एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी बैंक के अंदर, वो होता है ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए। कि जब मैंने लोन दिया है, ये जो फोर सिक्स थ्री फोर का लोन मार्केट के अंदर गया है, इस लोन पे कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत ज़्यादा एनपीए हो जाए। अगर बहुत ज़्यादा एनपीए हो जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपकी जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है वहां पर आपको प्रोविजन सेट करने पड़ते हैं। उन प्रोविजंस के कारण कंपनी के अंदर लॉसेज आते हैं। और हमने पिछले दो सालों में देखा है, दो सालों में देखा है बहुत सारे एनबीएफसीज, बहुत सारे स्मॉल फाइनेंस बैंक के रिजल्ट्स बहुत खराब रहे हैं बिकॉज ऑफ एनपीए। जैसे हीरो फिनकॉर्प की बात करूं, उसके एनपीए लगभग नौ दस परसेंट के हो गए हैं। एचडीबी फाइनेंशियल जो रिटेल के अंदर लोन देता है, उसके फाइनेंस, उसके जो एनपीए थे वो छः सात परसेंट के आसपास चले गए थे, अब थोड़े थोड़े कम हो रहे हैं। ठीक है, तो पिछले दो सालों में बहुत दिक्कतें आई हैं। तो यहां पर हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि whether the same problem of NPA is there with Capital Small Finance Bank और नॉट। तो इसकी मैं, अगर मैं इसकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करूं तो आप देखोगे इसकी जो इनकम थी लास्ट ईयर वो थी 557 करोड़ की, इस बार होगी 632 करोड़ की। तो अच्छा खासा 14-15% का यह ग्रोथ हमें नजर आता है। अगर मैं प्रॉफिट की बात करूं तो 40 करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट ईयर, इस बार 62 करोड़ का है। ठीक है, अगर मैं ईपीएस की बात करूं तो लास्ट ईयर लगभग ट्वेल्व रुपीस का ईपीएस था, अभी लगभग उन्नीस रुपए का ईपीएस है। तो अगर मैं 350 का प्राइस देखूं, 350 के प्राइस पे तो लगभग 18 के पी पे बैंक आज के डेट में आपके पास अवेलेबल है। नेटवर्थ हमने कैलकुलेट कर ही लिए, 515 करोड़ की नेटवर्थ है और उसके हिसाब से नंबर ऑफ शेयर्स लगभग 3.4 करोड़ है। जैसे आप देखो यहाँ पर पेड अप कैपिटल 34 करोड़ की है, तो नंबर ऑफ शेयर जो हो गए 3.4 करोड़ हो गए। तो नेटवर्थ को जब 3.4 करोड़ से डिवाइड कर दोगे तो बुक वैल्यू मिल जाएगी, दैट इज 151 के आसपास आएगी। यानी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के अंदर कोई दिक्कत नहीं। अब मैं इसके एनपीए देखता हूँ कि एनपीए कितने हैं। तो अगर आप आओगे देखो यहाँ पर देखो gross NPA as on March thirty first two zero two two point five zero है और नेट एनपीए कितने वन पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है, और कैपिटल एडवांस रेशियो भी एटीन पॉइंट सिक्स थ्री है, विच इज गुड। तो अब देखोगे इसके ढाई परसेंट के आसपास एनपीए, यानी इनके एनपीए पिछले दो सालों में बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े हैं। लास्ट ईयर मेरे ख्याल से 2.2 के आसपास थे, जो कि बढ़ के 2.50 हुए, लेकिन 2.50 जो है वो एक ठीक लेवल है। अगर आप किसी भी इंडस्ट्री से कंपेयर करोगे तो ये लेवल एक समान लेवल है, इस, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इतने लेवल हमेशा जनरली आपको हर बैंक के अंदर कहीं ना कहीं मिल जाएंगे। ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि Capital Small Finance Bank एक ज़बरदस्त स्पीड से ग्रो हो रहा है। अगर आप इसके फाइव ईयर के तो आप हमारी वेबसाइट पर चले जाओगे, वेबसाइट पे जब आप देखो, सबसे पहले तो अभी हमारा 2021 और 22 का डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप ग्रोथ देखोगे तो 73 ब्रांचेस थी 17 के अंदर, 20 के अंदर लगभग 152, यानी पाँच सालों में ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है ब्रांचेस। अभी 21 22 का डेटा हमारे पास आना है, जब एनुअल रिपोर्ट आएगी Capital Small Finance Bank की, तब मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, वहां मैं एनालाइज करूंगा एनुअल रिपोर्ट को, वहां बहुत सारे पैरामीटर्स को हम स्टडी करेंगे। आज का वीडियो बनाने का मतलब केवल ये था कि इसके रिजल्ट्स कैसे हैं वो डिस्कस कर लें। देखिए, अगर डिपोज Advances की बात करें, देखो 1100 करोड़ का लोन देती थी ये, आज की रेट में कितना है? अगर मैं 2022 की बात करूं तो 4600 करोड़, यानी फोर टाइम्स लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर Advances की ग्रोथ है। ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी बात करें तो 13 करोड़ का प्रॉफिट था बैंक का 2016 में, आज कितना है? 60 करोड़ का, तो चार पांच गुना इसका प्रॉफिट भी बढ़ा है। ठीक है, NPA की बात करें, देखिए बैंक जब बढ़ेगा तो NPA बढ़ेंगे। लास्ट ईयर 2.08 था, इस बार 2.5 है, मैनेजेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो किसी भी पैरामीटर के अंदर देखो, और इसके अंदर देखोगे तो काफी बड़े बड़े private equity fund, H D F C standard कम, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल जैसे कंपनी, इनके भी इन्वेस्टमेंट है। पीआई वेंचर्स जो है एलएलपी, इसके पास शेयर्स है। Oman India joint investment fund, इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, और इन्होंने जो इन्वेस्टमेंट करी लगभग टू फिफ्टी रुपीज़ के आसपास, टू फोर्टी फाइव, टू फिफ्टी के आसपास की इन्वेस्टमेंट है, जो लास्ट इन्वेस्टमेंट बीस इक्कीस के आसपास हुई थी। और आज की डेट में three thirty five, three fifty के बीच में ये अनलिस्टेड के अंदर मार्केट में ट्रेड करता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो इस कंपनी ने, इस बैंक ने काफ़ी अच्छे रिजल्ट प्रोड्यूस किए हैं, और पिछले दो सालों में जहां ओवरऑल बैंक सेक्टर की हालत ख़राब थी, वहां पे भी इनके NPA नहीं बढ़े हैं और हर एक पैरामीटर के अंदर बैंक ने अच्छे रिजल्ट दिए हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो को अंत करता हूं। Hope you have like this video. In this video I have try to explain कि जो Capital Small Finance है बैंक है, उसके रिजल्ट कैसे आए हैं, किस बुक वैल्यू पे आज की डेट में ट्रेड कर रहा है। और एक अनाउंसमेंट और करना चाहूंगा कि UnlistedZone ने अपनी application, Android application play store पे लॉन्च कर दी है। इस एप्लीकेशन को आप जाइए, डाउनलोड कीजिए। इस एप्लीकेशन के थ्रू आप किसी भी शेयर को बाय या सेल कर सकते हैं एट वन क्लिक। जो भी हम वीडियोस बनाते हैं, जो भी हम नए नए ब्लॉग्स लाते हैं, वो सारे आपको उस एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं अंत करता हूँ। Thank you.